अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब? I hope अच्छे होंगे। और अभी सुबह का टाइम है, करीब करीब आठ बज रहा है। और ये जो आज ज़ूबी से शुरुआत हो रही है हमारे व्लॉग की, और ये रोज़ सुबह का टाइम में है, ये यहाँ बैठना पसंद करती है और काफ़ी देर बैठ जाती है। और जब इसका मन भर जाता है यहाँ बैठ के, उसके बाद ही वो फिर अंदर आती है और काफ़ी अच्छा लगता है उसको, सारी चिड़िया वगैरह ये सब देखते रहती है, उसको काफ़ी अच्छा लगता है। और हम उसको बैठे भी रहने देते हैं क्योंकि उसको अच्छा लगता है और अपने हिसाब से बैठती है, कोई डर भी नहीं है वैसे गिरने का। और फिर हम अपना किचन में आ गए थे, हम अपना नाश्ता बनाने के लिए से हस्बैंड और हम अपना। और डेली हमारा ये होता है कि हमारा खाना जो बनता है सुबह नौ बजे बन जाता है, क्योंकि हस्बैंड जाते हैं ऑफिस तो टिफ़िन लेके जाते हैं तो खाना बन जाता है, नाश्ता और खाना दोनों बनता है। तो आज हुआ ये कि आज लंच नहीं लेके जाना था, इनको आना था घर, तो इस वजह से नहीं ले जा रहे थे, कह कि घर आके आज खा लूँगा खाना। तो हम बस नाश्ता बनाना था तो आराम से बना रहे थे, कोई दिक्कत नहीं थी। नहीं तो क्या होता है कि रोज़ जल्दी जल्दी सुबह का टाइम है, बहुत जल्दी करना होता है नाश्ता खाना दोनों चीज़ें। तो बन रहा था हमारा नाश्ता और हस्बैंड लेते हैं रोटी, तो बस उनकी तीन रोटी और अपने लिए एक पराठा बना रहे थे। हाँ तो और ये रोटी बन चुकी है, अब इसमें घी लगा देंगे। और हम रोटी नहीं खा पाते हैं नाश्ते में, हमें रोटी बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, ना ही हम शुरू से कभी भी नहीं खाएं। तो बस हम अपने लिए एक पराठा बनाते हैं। और ये देखिए अब हमारा रोटी बन चुकी थी, अब हम अपने लिए एक पराठा बनाएंगे और फिर उसके बाद में ऑमलेट बनाएंगे। डेली आमलेट और अंडा, अंडा सॉरी अंडा और पराठा हम लेते हैं, हस्बैंड लेते हैं रोटी और साथ ही साथ में लेते हैं वो दूध। तो बस हम उसके बाद में नाश्ते के बाद हम एक कप कॉफ़ी ले लेते हैं। हमारा ये है कि हाँ सुबह के टाइम में हम लोगों के यहाँ चाय बिल्कुल भी नहीं बनती है, क्योंकि हस्बैंड तो सुबह के टाइम में ये नाश्ते के पहले नींबू पानी लेते हैं। ये सालों से इनकी आदत में है और वो डेली पीते हैं, चाहे वो ठंड हो या गर्मी हो, मतलब पीते ही है। तो अच्छी चीज़ है पीना। और ये पीने के बाद हम तो नाश्ते के बाद कॉफ़ी ले लेते हैं। फिर ये दिन में ऑफिस में रहते हैं तो वहाँ हो जाती है चाय वगैरह। और अयाज़ अभी सो रहे थे, तो अब हम लोग अपना नाश्ता करेंगे, उसके बाद वो अयाज़ को उठाए देंगे, फिर अयाज़ का नाश्ता उनको जो करना होता है तो फिर हम उनको लिए बना देते हैं।
तो बस ये हमारा अच्छा सा कुरकुरा सा पराठा बन चुका है और हमें बिल्कुल पराठा ऐसा होता है कि बिल्कुल भी ठंडा नहीं होना चाहिए कि फ़ौरन आप नाश्ता करने बैठ रहे हो और आपका इधर पराठा बनाओ और नाश्ता करें। नहीं तो ठंडा हो जाने के बाद में चाहे ऑमलेट हो या पराठा हो, बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। हमने हस्बैंड को दे दिया था, अब हमने अपने लिए बना के ले गया और ये है ज़ुबी तो अब हमारे पास बैठी है, अब इसको नाश्ता करना है। अब ये बाहर से आ गई थी, अब इसको जब चाहिए होता है कुछ खाना तो ये हमारे पास आके बैठती है, वरना ऐसे नहीं आती है ज़्यादा। जब उसको कुछ भी खाना होगा, मांगना होगा या कोई काम होगा तो ही आएगी, वरना ये नहीं आती है। तो इसका खाना ये होता है कि इसको जो ग्यारह बजे के टाइम हम इसको देते हैं चिकन बॉईल करके और उसको मैश कर देते हैं। उसमें ना ही कुछ नमक डलता है, ना कुछ भी नहीं डलता तो बस वही नाश्ता करती है। तो ये लगी हुई है हमें मनवाने के लिए और हमें मज़ा आता है जब तक हम इसको परेशान करते हैं। तो अच्छा लगता है कि तो बस ये उसके बाद नाश्ता होने के बाद में फिर हम चले गए थे किचन में, क्योंकि नाश्ता बनाने के बाद थोड़ा सा किचन साफ़ कर दो, क्योंकि आटा वगैरह गिरा होता है तो फिर अच्छा नहीं लगता है खाना बनाने के टाइम। तो फिर इसलिए किचन तो ऐसा होता है कि दो तीन बार होता ही है डेली साफ़ करना ही होता है, क्योंकि सफाई अच्छा लगता है। और ये देखिए, दूध वाले ने, भैया ने भी दूध ला के दे दिया था, तो सोचा कि चले अब दूध भी चढ़ा देते हैं, तो सिम पे करके दूध बॉईल होने देंगे। और साथ ही साथ फिर ज़ुबी के लिए भी नाश्ता बनाना है और अयाज तो नाश्ता कर चुके हैं। और होता ही है कि उसके लिए करीब बोनलेस चिकन मंगा के रख लेते हैं ज़ुबी के लिए, क्योंकि इस तरह से ये तीन पीस जो होते हैं, दो तीन मतलब ऐसे के साइज़ के हिसाब से देते हैं, नहीं है तो दो बड़े बड़े पीस रहा तो दो देते हैं। तो बस इसका बॉईल होगा और ये इसको ठंडा करके फिर हम इसके लिए ज़ुबी के लिए देंगे। तो होता ये है कि बहुत मतलब एक दिन भी उसको नागा नहीं होना और उसको टाइम मालूम है कि किस टाइम मेरा का मेरा नाश्ता होना है, और बिल्कुल वो टाइम के हिसाब से समझ जाती है कि अब मेरा नाश्ते का टाइम हो गया, अब मेरे को ये खाना है। उसको ड्राई फ्रूट नहीं खाना है इस टाइम, बिल्कुल भी नहीं खाती है वो, नहीं तो तीन चार टाइम में उनका ड्राई फ्रूट होता है जो वो खाती है। और ये देखिए हम अपने पैर के नीचे कटोरी के छुपा लिया था, तो वो देख रही है, ढूंढ रही है कि मेरे को दो, मतलब इतनी उसकी खुशबू आ जाती है उनको कि खाना है, तो ये इस तरह से तो बस बिल्कुल भी नहीं बनाने दे रही थी कि मेरे को बस दे दो जल्दी से। तो बस उसका ये मैश कर रहे हैं और फिर खा लेती है तो कोई परेशानी वाली नहीं रहती, तो फिर फुर्सत हो जाती है उसको।
और पाँच महीने करीब हो गए हमारे घर में आए हुए, लेकिन अभी तक नहीं कोई गंदगी कभी नहीं, सिर्फ उसका जो लीटर है वो उसी में ही करती है, वरना बाहर बिल्कुल भी नहीं गंदगी करती है। तो इस चीज़ से बहुत अच्छे आराम रहता है, कोई परेशानी नहीं है। और बिस्तर पे भी रहेगी तो भी कोई चीज़ की ये नहीं है कि गंदगी लगे, नहीं तो कभी ऐसा डर रहता है तो फिर जानवरों को रखना भी डर सा लगता है कि बिस्तर में कुछ गंदगी कर दे, ये कर दे, लेकिन नहीं, ये साफ़ सुथरी रहती है तो ये चीज़ की अच्छा रहता है। और ये देखिए इसका ड्राई फ्रूट यही वाला है, मियो का देते हैं और इस तरह से इसका पानी है और ये रखा रहता है एक तरफ। और वो प्लेट इसलिए रखा है क्योंकि पानी डाल के देते हैं, क्योंकि चींटी आ जाती है कभी कभी उसमें, तो फिर इसलिए। और ये पैकेट है इसका खाने का, तो बस ये ला के रखते हैं। और ये डब्बा है, इसमें खाली कर लेते हैं। ये एयर टाइट डब्बा है क्योंकि अगर थोड़ी भी हवा लगेगा तो सीलन टाइप की हो जाती है, तो इस वजह से फिर वो नहीं खा पाएगी। तो बस, और ये पहचान रही है कि ये मेरा डब्बा है और मुझे दिखा रहे हैं खाने के लिए से, तो मेरे को खाने है और ये मेरा ही खाना है, उसको सब पता है। और ऐसी फ़िश एक्वेरियम में जब फ़िश को दे दो तो ये परेशान होती है कि मेरे को क्यों नहीं दे रहे हैं खाना, इस तरह से इसका चलता रहता है। तो बस, और देखिए फिर अचानक हो ये गया था कि फ़ोन आ गया बाई का हमारे कि भाई मैं नहीं आ पाऊँगी आज, और क्योंकि कोई उसके रिलेटिव है तो उसकी तबीयत ठीक नहीं है, वो हॉस्पिटल में है तो बहुत ज़्यादा सीरियस है, तो मैं कल आऊँगी। तो हम अब क्या कर सकते थे, हमने कहा ठीक है। अब अचानक में मालूम होने से फिर यही होता है कि फिर थोड़ी परेशानी ज़रूर हो जाती है, लेकिन यह है कि चले हो जाता है काम जल्दी जल्दी। फिर हमने सारा काम करा, झाड़ू पोछा बर्तन। फिर ऐसा होता है कि एक दिन भी पोछा नहीं लगाया तो आदत में है कि बिना पोछा के रह ही नहीं सकते। आप कितने भी अच्छे से झाड़ू लगा लोगे, लेकिन आप जब तक के पोछा नहीं लगाएंगे तो घर बिल्कुल भी साफ़ नहीं दिखता है। और ये देखिए अयाज़ के पास गोद में बैठ के चले आ रही है। बाहर गई थी, इसको बाहर बैठना बाहर रहना बहुत अच्छा लगता है, और क्योंकि उनको खुली हवा भी पसंद होती है, बाहर की हवा जो ओरिजिनल होती है तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है, तो बस बाहर भी रहती है वो। अब ठंड आ गया रही है धीरे धीरे, तो अब उससे थोड़ा सा हवा से भी बचाना पड़ेगा। और फिर हमने झाड़ू लगाने के बाद में पोछा भी किया और फिर बर्तन किए। बर्तन ज़्यादा नहीं थे थोड़े, क्योंकि एक दिन पहले हम लोग बाहर गए हुए थे, बाहर ही खा लिया था तो उस हिसाब से बर्तन भी कम थे, तो हो गए बर्तन भी जल्दी से। और फिर पूरे घर का सामने ही सामने झाड़ू पोछा जल्दी जल्दी थोड़ा कर लिया, क्योंकि हस्बैंड भी आने वाले थे लंच में। नहीं तो ये है कि आराम से अपना पकाते रहो, करो खाना, जब भी हो कोई टेंशन नहीं होती।
सब काम हो गया है। आज भाई अचानक से नहीं आई थी तो एक्स्ट्रा काम भी हो गया और बस अब सारा काम तो हो गया, हमने नहा भी लिया और अब किचन में चलते हैं खाना बनाने। आज ये भी अच्छा था कि आज हमने सोचा था कि तहरी बनाएंगे और गरम गरम रहेगी तो खा लेंगे, हस्बैंड भी आएंगे तो अच्छा रहेगा क्योंकि लंच में तो ऐसा ले जा नहीं सकते क्योंकि ठंडा हो जाता है ये वहाँ पर। तो हमने सोचा अच्छा दही रायता ये वो सब चीज़ें रहेगी तो अच्छा लगेगा। तो बस ये भी सही हुआ, नहीं तो दाल सब्ज़ी चावल रोटी सारी चीज़ें बनाना होता तो और लेट हो जाते। और ये देखिए सोयाबीन की जो बड़ी होती वो है और ये आलू है और फ्रोज़न मटर है, ये सारी चीज़ें डाल के अच्छी मस्त काफ़ी टेस्टी बनी थी तहरी। और फिर गरम गरम बना लिया था और फिर हम ने फिर हस्बैंड आ गए थे तब तो रेडी भी हो गई थी, कोई दिक्कत नहीं हुई। और ये देखिए थोड़ा सा हमने सोचा कि पहले बॉईल हो जाए चावल तब उसके बाद में ही ढक्कन लगाएंगे कुकर का, नहीं है तो फिर एक जगह ही रह जाता है, मटर है आलू है सब ऊपर ही ऊपर हो जाता। तो हमने कहा अब बाद में लगा देंगे इसका ढक्कन, अब लगाएंगे इसको ढक्कन। तो उससे ये रहता है कि सारा मिक्स होके ही फिर पकता है। और फिर हमने साइड में लिया बघारने के लिए रायता और हस्बैंड भी आ चुके थे तब इन्हें दही ले आए थे क्योंकि दही घर पे नहीं था तो हमने कहा था कि आते आते दही ले आइएगा, तो दही ले आए थे। तो बस खाना लगाने वाले हैं, पहले रायता फ्राई कर लेते हैं उसके बाद में खाना लगेगा। तो बस रायते में हम सिर्फ नमक है और तेल में ज़ीरा और हल्दी डाल के बघार लेते हैं, काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है, बिल्कुल भी मतलब बुरा नहीं लगता है, काफ़ी अच्छा लगता है। तो बस इस तरह का कभी किस तरह कभी कोई सा ऐसा चीज़ बना के रख ले, कभी सादा भी रख लेते हैं। और बस खाने का भी टाइम हो गया था और फिर हस्बैंड को भी जल्दी जाना रहता फिर ऑफिस, तो फिर इस वजह से तो बस हमारा रेडी हो गया है। और अब देख अब कुकर को भी खोलेंगे क्योंकि कैसा बना है, कुछ सब मिक्स हो गया है कि नहीं हुआ है, देख भी देख ले। तो ये देखिए हमारा कुक मतलब तहरी तैयार हो चुकी है और अब हम लोग खाने जाएंगे। तो काफ़ी कलरफुल लग रही है क्योंकि थोड़ा सा लग रहा है मिर्च ज़्यादा हो गई है। तो चलिए जब वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट्स और सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। अल्लाह हाफिज़।